हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सब। एक और बहुत ही चैलेंजिंग एंड Conceptual Problem आप सबके लिए लेकर आ गया हूँ। ये भी मुझे प्रॉब्लम अच्छा लगा तो मैंने सोचा इस प्रॉब्लम को भी आपके साथ ज़रूर शेयर करना चाहिए, ठीक है। और मैंने हालाँकि पिछले दो तीन वीडियो जो डाला है वो भी काफ़ी अच्छे प्रॉब्लम्स थे। वैसे तो मैं ज़्यादातर अच्छे प्रॉब्लम्स पे ही वीडियो बनाता हूँ, जो कॉन्सेप्चुअल हो, जो थोड़ा सा चैलेंजिंग हो, जिसमें थोड़ा सा ट्विस्ट एंड टर्न हो, मैं उसी टाइप का वीडियो बनाता हूँ। मतलब मैं जब वीडियो बनाता हूँ तो मतलब कोशिश यही रहता है कि उसमें अच्छे से अच्छे क्वेश्चन लाया जाए। ओके, तो चलो ये भी प्रॉब्लम एक अच्छा ही प्रॉब्लम है, तो एक बार आप खुद से ट्राई कीजिए, तब इस सॉल्यूशन को देखना, मतलब इस वीडियो को देखना। ओके, तो इसको मैं सॉल्व करने से पहले मैं आपको यहाँ ले चलता हूँ। देखो यहाँ पे, मतलब ये जो क्वेश्चन है ना, इस क्वेश्चन पे मैंने वीडियो बना रखा है। हालाँकि मैंने शायद थर्टीथ, हाँ थर्टीएथ अप्रैल, तीस अप्रैल को मैंने एक वीडियो डाला था, उसमें क्वेश्चन यही था। उसमें जब इसको मैं सॉल्व कर रहा था तो उसमें एक स्टेप ये आता है, तो एक बच्चे का कमेंट था कि इस स्टेप के बाद क्या हुआ, मतलब इस स्टेप के बाद थोड़ा सा उनको शायद डाउट हुआ, तो मैंने सोचा कि चलो पहले इसको ही क्लियर कर लिया जाए। तो यहाँ पे ज़्यादा कुछ सोचना है ही नहीं, यहाँ पे तो बस इसके बाद बस फार्मूला अप्लाई हुआ था। फार्मूला इन द केस ऐसे देखो, limit x to zero and then यहाँ पे मैं लिखूंगा टेन एक्स अपॉन एक्स और इक्वल टू मैं लिखूंगा limit x to zero x upon tan x. ये सब क्या होता है, वन होता है। इसी तरह अगर इन्फिनिटी में आ जाओ तो limit x to infinity and then tan one upon x divided by one upon x which is equal to, अगर मैं लिखूंगा limit x to infinity one upon x अगर ऊपर में है और नीचे यहाँ पे टेन वन अपॉन एक्स, ये भी क्या देता है, वन देता है, ठीक है। यहाँ पे इंपॉर्टेंट ये होता है ना कि यहाँ पे जो भी एंगल यहाँ पे है वो ही यहाँ पे होना चाहिए, ठीक है। जैसे मैं एग्जांपल लेता हूँ, यहाँ पे अगर मैं टेन के पहले लिमिट भी लगा देता हूँ, देखना आ, लिमिट एक्स टू इन्फिनिटी, और मैंने आपसे क्वेश्चन दिया, मैंने आपको फोर अपॉन एक्स दे दिया, ठीक है, और यहाँ पे वन अपॉन एक्स दे दिया और मैंने इसका वैल्यू पूछ दिया, ठीक है। तो देखो वन अपॉन एक्स यहाँ पे है, यहाँ पे फोर अपॉन एक्स है, यानी कि ये लिखा हुआ है four into one upon x, ठीक है। तो जो यहाँ पे दिख रहा है यहाँ पे दिखना चाहिए, तो यहाँ पे वन अपॉन एक्स है तो मैं इसको फोर से मल्टीप्लाई कर दूंगा, तो यहाँ भी मुझे करना पड़ेगा बैलेंस करने के लिए। अब ये जो पूरा पार्ट है लिमिट एक्स टू इन्फिनिटी और ये जो वैल्यू है, ये जो वैल्यू है ये इक्वल टू कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। तो इसका आंसर कितना आ जाएगा आपके पास, फोर आ जाएगा। यही चीज़ इसके साथ मैंने किया था। अब इसके साथ मैंने क्या ऐसा किया था, देखो ये जो लिखा हुआ है limit n to infinity given है, ठीक है, और वन अपॉन में यहाँ पे मेंशन है tan pi upon four into one upon two to power n minus one, यही गिवन था, ठीक है, और इंटू ये मेरे पास गिवन था वन अपॉन में टू टू पावर कितना, एन माइनस वन, ठीक है। तो देखो one upon two to power n minus one यहाँ भी है, यहाँ भी है, बट यहाँ पे जो है वन अपॉन दिस के साथ पाई बाई फोर है, मतलब टेन के साथ जो एंगल है उसमें पाई बाई फोर है, तो इसीलिए मैंने क्या किया था, यहाँ पे पाई बाई फोर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। अब पाई बाई फोर से मल्टीप्लाई किया तो पाई बाई फोर से डिवाइड करना पड़ेगा, तो डिवाइड वाले पार्ट को मैंने ऐसे लिख दिया था। अब यहाँ से लेकर यहाँ तक ये जो वैल्यू है, ये जो वैल्यू है ये कितना हो जाएगा, लिमिट एन टू इन्फिनिटी में ये आपका वन हो जाएगा। तो ये आंसर आया था वन इंटू कितना, फोर अपॉन पाई, तो फोर अपॉन पाई हमारा आंसर आ गया था। तो आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। ये जो कॉन्सेप्ट लगा वो कॉन्सेप्ट लगा है इसको देखकर, limit x to infinity tan one upon x, one upon x, देखो one upon two to power n minus one है ना, तो यही कॉन्सेप्ट से ये भी रिजल्ट क्या होगा, वन होगा, ठीक है। तो हमारा आंसर आ गया था। आई होप अब आपको समझ में आ गया होगा। अब चलिए हम लोग जो आज का क्वेश्चन है उसको सॉल्व करते हैं। देखिए आपके पास पूरा क्वेश्चन यहाँ गिवन है। देखिए if this be the terms in the expansion of this, then आपको इंटीग्रेशन मतलब ये इवेलुएट करना है। तो आपको लग रहा होगा कि क्वेश्चन इंटीग्रेशन का है, लेकिन ऐसा नहीं है। आपको सबसे पहले इस पे ध्यान देना है। अगर ये सिंप्लीफाई हो गया तो इंटीग्रेशन काफ़ी ईजी हो जाएगा। वैसे इंटीग्रेशन लग गया फिर क्या हो गया, कैलकुलस वाला, और कैलकुलस का क्वेश्चन देखकर थोड़ा सा अच्छा फीलिंग आता है। ओके, तो देखिए सबसे पहले हमें क्या करना है, तो मैंने बोला आपको सबसे पहले इसको और इसको समझना है। ओके, उसके पहले दे रखा है कि this be the terms in the expansion of this, तो हम लोग बाइनोमियल का जो एक्सपेंशन का फॉर्मूला है वो अप्लाई कर लेते हैं। वो फार्मूला क्या होता है कि अगर x plus a power n, अच्छा यहाँ पे एक चीज़ और नोट करना, एन सी आर को डायरेक्टली हम लोग सी आर भी लिख सकते हैं, ठीक है ना। ओके, तो यहाँ पे अगर फार्मूला अप्लाई करना चाहूँगा तो यहाँ पे स्टार्ट होगा जीरो से दिस, और एक्स टू पावर क्या हो जाएगा मेरे पास, <clears throat> एक्स टू पावर हम लोग लिखेंगे n and a to power कितना हो जाएगा जीरो, ठीक है। एंड देन प्लस यहाँ पे लिखेंगे c one, x to power कितना हो जाएगा एन माइनस वन, और यहाँ पे ए टू पावर कितना हो जाएगा वन, ठीक है, plus up to a so on चलता रहता है, ठीक है ना। फॉर्मूला तो आपको पता ही होगा, तो डायरेक्ट हम लोग अब x plus a and then power कितना हंड्रेड कर लेते हैं। यहाँ पे एन का वैल्यू कितना हो जाएगा हंड्रेड हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे आप लिखने वाला हूँ सी जीरो और एक्स टू पावर यहाँ पे एन, एन कितना है हंड्रेड है, ठीक है, तो यहाँ पे हो जाएगा हंड्रेड और ए टू पावर कितना हो जाएगा जीरो, ठीक है, प्लस यहाँ पे लिखेंगे सी वन और एक्स टू पावर कितना हो जाएगा नाइन्टी नाइन, तो यहाँ पे ए वन, ठीक है, एंड देन प्लस इसमें थोड़ा सा मैं टर्म्स लिख लेता हूँ, तो अब थोड़ा सा मैं ऐसे लिखता हूँ, ध्यान से देखना, ठीक है, थोड़ा सा अलग अलग करके दिस एंड देन प्लस एक यहीं पे लिख लेता हूँ। देखो यहाँ पे लिखूंगा सी टू, तो एक्स टू पावर यहाँ पे हो जाएगा नाइन्टी एट और यहाँ पे हो जाएगा ए स्क्वायर, ठीक है, एंड प्लस फिर मैं लिखूंगा c three and then x to power हो जाएगा आपके पास नाइन्टी सेवन, देन यहाँ पे हो जाएगा ए क्यूब, ठीक है, एंड देन प्लस फिर c four x to power ninety six and then a to power four and then up to so on चलता रहेगा। लास्ट में कहाँ तक जाएंगे हंड्रेड और एक्स टू पावर कितना हो जाएगा जीरो और ए टू पावर कितना हो जाएगा आपके पास हंड्रेड, राइट, ठीक है ना, ये हमने लिख लिया। अच्छा अब देखो this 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 be the terms in the expansion of this, तो आपको मैं यहाँ पे अगर लिखना चाहूँ तो ये जो गिवन है ये क्या गिवन है दिस, अगर ये जो मैं ऐसे ब्रैकेट डाल के करूँ ये क्या लिखा हुआ है टी वन, ठीक है, और ये क्या लिखा हुआ है ये लिखा हुआ है टी टू, और ये क्या लिखा हुआ है ये लिखा हुआ है आपके पास टी थ्री, और ये क्या लिखा हुआ है तो टी फोर, लाइक दैट। मतलब ऐसे ही मैंने एरो ब्रैकेट में डालकर लिख दिया, और ये टी हंड्रेड, टी हंड्रेड, एक मिनट, ये फोर हंड्रेड लग रहा है, टी कितना, टी हंड्रेड, ठीक है ना, यही गिवन है आपके पास, ओके, जो कि ये मेंशन है मतलब क्वेश्चन में, तो ये हमने लिख लिया, ओके। तो आप देखिए ये मैं लिख लिया। अब आ जाओ, आपको ये डिनोमिनेटर वाला पार्ट को थोड़ा सा सिंप्लीफाई करते हैं कि ये क्या दे रखा है। तो फर्स्ट देखो क्या दे रखा है, sigma r equal to zero, यहाँ पे दे रखा है fifty and then minus one to the power r and then क्या टू आर, और इसका क्या दे रखा है होल स्क्वायर। मैं दोनों को वन बाई वन समझूंगा, पहले इसको देन इसको, ठीक है, और फिर दोनों को प्लस करके भी वैल्यू निकालेंगे। तो अगर मैं इसको इवेल्युएट करूंगा, आर इक्वल टू जीरो डालता हूं तो minus one to power zero कितना हो जाएगा वन, एंड यहाँ पे पुट करूंगा तो ये हो जाएगा जीरो, डायरेक्ट वैल्यू पुट करके लिख लेता हूँ, ठीक है। And r equal to one तो minus one to power one कितना हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, ठीक है, और ये कितना हो जाएगा आपके पास टी टू, ठीक है। अगर मैं टू डालता हूँ तो माइनस वन का स्क्वायर क्या हो जाएगा पॉजिटिव, और यहाँ पे टू डालता हूँ तो कितना हो जाएगा टी फोर, ठीक है। अगर मैं थ्री डालता हूँ तो ये निगेटिव और यहाँ पे सिक्स, अच्छा ऑल्टरनेट चल रहा है, this and then plus dot dot and then plus last में क्या पुट करूंगा फिफ्टी, तो minus one to the power fifty and T कितना हो जाएगा हंड्रेड, मतलब पॉजिटिव, यानी कि टी कितना हो जाएगा आपके पास हंड्रेड, और इसका क्या हो गया स्क्वायर हो गया, मतलब ये वैल्यू हमें निकल, अ, मतलब निकल गया, ठीक है। अब आते हैं इसको निकालना, तो ये लिखा हुआ है सिग्मा आर इक्वल टू कहाँ से स्टार्ट है जीरो फोर्टी नाइन, ठीक है, zero and then forty nine minus one to the power r and then T two r plus one, और इसका क्या दे रखा है स्क्वायर। यहाँ भी डायरेक्ट इवेल्युएट कर दे, मतलब ये सिग्मा वाला साइन हटा रहा हूँ, आर इक्वल टू पहला zero minus one to the power zero one, और यहाँ पे कितना हो जाएगा तो टी वन माइन, अब आर का वैल्यू वन, तो minus one to the power one negative sign, और यहाँ पे पुट करूंगा वन तो ये कितना हो जाएगा टी थ्री, ठीक है। अब मैं टू डालता हूँ तो ये पॉजिटिव हो जाएगा, टू डालूंगा तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, यहाँ पे फाइव हो जाएगा, अगला में माइनस टी सेवन आएगा एंड then plus dot dot, और लास्ट में क्या आएगा तो फोर्टी नाइन पुट करूंगा तो minus one to power forty nine, यानी कि लास्ट में आएगा नेगेटिव, और टी टू पावर कितना हो जाएगा, सॉरी टी टू पावर नहीं, two into forty nine plus one, यानी कि नाइन्टी एट प्लस वन, यानी कि यहाँ पे हो जाएगा नाइन्टी एट, ठीक है। और यहाँ क्या लिखा हुआ है स्क्वायर। आपने एक चीज़ नोट किया, जो जब इसको हमने इवेल्युएट किया, मतलब ऐसे लिखा, तो यहाँ पे वन थ्री फाइव सेवन मतलब ऑड नंबर आ रहा है, और पहले वाले को जो सिंप्लीफाई किया था इसको, तो यहाँ पे देखो zero two four six ten hundred, ये क्या आ रहा है हमारे पास इवन नंबर आ रहा है, क्योंकि जीरो भी क्या होता है इवन होता है, ठीक है। तो मैंने इस पे ध्यान देने के लिए बोला आपको, ये देखो ये जो दे रखा है ना इस पे, ये सारा का सारा क्या है आपके पास, ये आपके पास इवन है, और यहाँ पे क्या गिवन है वो ऑड गिवन है, ठीक है ना, इस पे ध्यान देना बस, ठीक है ना, ओके। तो ये और इन दोनों का मुझे क्या करना है, प्लस निकालना है। अब क्या किया जाए प्लस निकालने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे आपने एक तो आपने नोट किया कि यहाँ पे वन है, थ्री है, फाइव है, मतलब एक में ऑड चल रहा है और दूसरा में इवन चल रहा है। और दूसरा एक और भी इंपॉर्टेंट चीज नोट करना है आपको कि यहाँ पे प्लस है, यहाँ पे माइनस, मतलब साइन क्या चल रहा है ऑल्टरनेट, यहाँ पे भी साइन क्या चल रहा है alternate, plus minus plus minus plus minus, alternate चलते जा रहा है, राइट, ठीक है।
तो अब हमें क्या करना है, तो अब यहाँ पे आपको मैं बताता हूँ जो सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप होने वाला है, मास्टर स्ट्रोक आप इसको बोल सकते हो, वो क्या है कि जैसे यहाँ पे फर्स्ट नोट कर लेना, एक काम करना है आपको, यहाँ पे यूज करना है कॉम्प्लेक्स नंबर का, ठीक है। अब ये हमें आइडिया लगाना पड़ेगा कि हमें क्या वैल्यू सब्स्टिट्यूट करना है। तो अगर मैं ए को, अगर मैं ए आई से रिप्लेस कर दूं तो यह यार आई स्क्वायर इक्वल टू क्या, माइनस वन, मतलब मैंने यूज किया है इमेजिनरी नंबर, ठीक है, मैंने यूज किया है इमेजिनरी नंबर, इमेजिनरी नंबर का मैंने कॉन्सेप्ट अप्लाई कर लिया, ठीक है ना, okay. I square equal to minus one, तो हमने क्या रिप्लेस किया, ए को ए आई से, ठीक है। तो अब आपके पास जो एक्सपेंशन है ध्यान देना, x plus a to power n equal to आपके पास क्या गिवन है, कहाँ लिखा हुआ है, ए लिखा हुआ है, ए वाला, ठीक है। तो आपको जहां जहां ए है वहां पे क्या रिप्लेस करना है, ए आई, ठीक है ना। तो अब देखो आपको ध्यान देना है इस पे, और ध्यान देना है इस पे, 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 और ध्यान देना है आपको इस पे, बाकी बात में कुछ ध्यान नहीं देना है। तो जैसे ए को हमने अगर ए आई से रिप्लेस किया, ठीक है ना, यहाँ पे मैं लिखता हूँ, अगर देखो तो ए को मैंने अगर ए आई से रिप्लेस किया तो यहाँ पे ए आई पावर जीरो, मतलब ये सेम ही रह जाएगा क्या, तो मैं डायरेक्ट इसको यहाँ पे x plus iota a and then power hundred equal to, first part कोई चेंज करेगा नहीं करेगा, ओके। सेकेंड पार्ट देखो, यहाँ पे अगर मैं ए टू पावर वन है और ए को मैं अगर ए आई लिखता हूँ तो ए आई पावर वन, तो a to power one I to power one, मतलब आयोटा बच जाएगा, मतलब ये जो लिखा हुआ है आयोटा टी वन, ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है iota and then T one. अब आ जाओ अगले पे, यहाँ पे आपको करना है ए की जगह ए आई, मतलब ए आई होल स्क्वायर, तो ए स्क्वायर तो रहेगा, आयोटा स्क्वायर आ गया, आयोटा स्क्वायर का वैल्यू कितना होता है नेगेटिव, तो ये हो जाएगा माइनस टी टू, देखो माइनस कितना आ गया टी टू, ठीक है। अगला देखो, अगला में आपको यहाँ पे जो लिखना है आयोटा ए आई क्यूब, यानी कि ए क्यूब तो रहेगा, आयोटा क्यूब कितना होता है तो आयोटा स्क्वायर इंटू आयोटा, जो कि माइनस आयोटा, यानी लिखा हुआ है माइनस आयोटा, माइनस आयोटा कितना टी थ्री, ठीक है, minus iota T three. And अगला में क्या आ जाएगा, अगला में आ जाएगा आपके पास प्लस टी फोर, ठीक है, एंड अप टू सोन चलता रहेगा। और लास्ट में क्या आ जाएगा, तो लास्ट में आ जाएगा आपके पास, यहाँ पे पुट करोगे ए आई हंड्रेड, मतलब a to the power hundred, iota to the power hundred, iota to the power hundred क्या होता है, वन होता है, मतलब ये लास्ट वाला पार्ट भी क्या रह जाएगा आपके साथ प्लस के साथ टी दिस, ठीक है, ये आ गया। अब इसको थोड़ा सा आपको क्या करना है, रीअरेंज कर लेना है, मतलब रियल पार्ट को एक साथ, रियल पार्ट कौन कौन सा है, दिस माइनस कितना आ गया T two and then plus कितना आ जाएगा टी फोर, अगला में क्या आ जाएगा T six and then plus dot dot plus कहाँ तक जाएंगे हम लोग टी हंड्रेड तक। ये हो गया हमारे पास real part plus imaginary part, ये वाला दिख रहा है, ये वाला दिख रहा है। अगर मैं आयोटा कॉमन ले लूँ तो यहाँ पे हो जाएगा टी वन माइनस कितना T three and then plus अगला में आ जाएगा T five and up to so on चलता रहेगा, और लास्ट में कितना आ जाएगा टी।
इसके पहले आ जाएगा आपके पास टी नाइन्टी नाइन, ठीक है ना, नेगेटिव साइन के साथ ये आपका आ जाएगा x plus I A power this equal to this, right. अब इसको हम लोग क्या कर लेते हैं, वन मान लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे दूसरा जो सेकंड है, आपको एक और काम करना है, ए को किससे रिप्लेस कर देना है, तो माइनस ए आई से रिप्लेस कर देना है। अब दो काम क्यों किया गया अभी आपको आइडिया लगेगा। देखो यहाँ पे बीच में प्लस आया है ना, ओके, अभी हमने रिप्लेस किया माइनस आई ए, ठीक है। तो यहाँ पे तो अगर यहाँ इसी पे आपको ध्यान देना है, अगर मैं यहाँ पे माइनस आई ए कर लूँ तो ये वाला पार्ट चेंज करेगा ना, पावर क्या है जीरो है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मतलब ये जो रहेगा मैं लिखूँ यहाँ पे x minus I A and then power hundred which is equal to पहला पार्ट क्या रह जाएगा दिस, ठीक है। सेकेंड पार्ट चेक करो, सेकेंड पार्ट में आपको यहाँ पे ए की जगह क्या पुट कर देना है, माइनस ए आई, ठीक है। तो ये निगेटिव हो जाएगा, मतलब माइनस कितना हो जाएगा, माइनस टी वन, यहाँ पे हो जाएगा iota and then T one, ठीक है। अगला पार्ट में आ जाओ, अगला पार्ट में आ जाओ, कितना हो जाएगा यहाँ पे, तो minus A I whole square, तो माइनस का स्क्वायर पॉजिटिव हो जाएगा, मतलब यहाँ पे आ जाएगा ए स्क्वायर आयोटा स्क्वायर, मतलब माइनस टी टू, यहाँ पे आ जाएगा माइनस टी टू, ठीक है। देखो आ रहा है ना ये चीज़, माइनस टी टू आ गया एंड uh, और क्या आ जाएगा फिर प्लस आयोटा टी थ्री, एक मिनट, आ, ये वाला हो गया, यहाँ पे पुट करता हूँ minus A I whole cube, तो माइनस का क्यूब निगेटिव और आयोटा क्यूब, तो आयोटा स्क्वायर इंटू आयोटा, यानी कि दो निगेटिव पॉजिटिव आ जाएगा, मतलब यहाँ पे क्या आएगा plus iota T three, plus iota and then T three, ठीक है। एंड uh, ये आपका अप टू सोन चलता रहेगा, ठीक है ना, अप टू सोन चला दिया मैंने, लिख मतलब आगे आप लिखते रहो वैल्यू पुट करके। एंड लास्ट में क्या हो जाएगा, तो लास्ट में आई थिंक हो जाएगा आपके पास वही प्लस कितना टी हंड्रेड, क्योंकि लास्ट वाला पार्ट जो है ना, लास्ट वाला पार्ट है आपका कितना लिखा हुआ है ये ए टू पर हंड्रेड, और ए की जगह आप क्या रिप्लेस कर रहे हो minus A I, minus A I and then power hundred, तो माइनस का पावर हंड्रेड क्या रहेगा पॉजिटिव, ए का पावर हंड्रेड तो ए का power hundred, I to power hundred also equal to कितना होता है वन होता है, मतलब कोई फर्क नहीं पड़ा, ठीक है। तो ये हमारा हो गया कंप्लीट, ठीक है। यहाँ पे भी अगर मैं रीअरेंज करूँ, मतलब रियल पार्ट को एक साथ, तो यहाँ पे हो जाएगा this minus T two and then plus कितना हो जाएगा plus T four and then minus T six and then up to so on चला दिया, और लास्ट में कितना हो जाएगा प्लस टी हंड्रेड। ये हो गया मेरे पास रियल पार्ट। इमेजिनरी पार्ट में देखो, इमेजिनरी पार्ट में minus iota T one iota T three, तो अगर मैं हर में से अगर मैं माइनस कॉमन ले लूँ तो यहाँ पे कितना हो जाएगा T one and then minus कितना हो जाएगा टी थ्री एंड प्लस कितना हो जाएगा मेरे पास टी फाइव। आई थिंक देखो यही बन रहा है ना, T one minus T three plus T five and up to so on, यहाँ पे डॉट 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 लगा दिया तो लास्ट में कितना हो जाएगा माइनस टी आपके पास 99, और इसको क्या मान लेते हैं हम लोग सेकेंड इक्वेशन, ठीक है। तो देखो बात बन गया ना। अब आपको क्या करना है, वन मल्टीप्लाइड बाई टू दोनों को मल्टीप्लाई कर लेना है, यानी कि x plus iota a and then power hundred, x minus iota a and then power hundred which is equal to, देखो दोनों पार्ट में ए पार्ट क्या है, अगर ए है, अगर ए पार्ट अगर बी है तो a plus b into a minus b, ठीक है। तो फॉर्मूला क्या लग जाएगा, फॉर्मूला लग जाएगा a square minus b square, यानी कि this minus T two plus T four and up to मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ, ठीक है ना, कितना बार लिखते रहूँ मैं इसको, तो दिस स्क्वायर कर देता हूँ, ठीक है, एंड देन माइनस क्या हो जाएगा, तो आयोटा स्क्वायर और into T one and, uh, minus यहाँ पे T three and then plus T five dot dot dot, यहाँ पे माइनस कितना हो जाएगा टी नाइन्टी नाइन और यहाँ पे क्या लिख लेंगे हम लोग स्क्वायर, ये हो जाएगा ना, ठीक है। तो यहाँ पे जब इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो दोनों को एक साथ कर लें, तो x plus iota a into x minus iota a and then power कितना हो जाएगा हंड्रेड विच इज इक्वल टू, देखो ये जो पार्ट है आपका, ये जो पार्ट है कौन सा आया हुआ है, आ, क्या ये वाला आया हुआ है, बिल्कुल आया हुआ है। अच्छा, और जो दूसरा पार्ट है आपका क्या आया हुआ है, तो आपका यही आया हुआ है, ठीक है। तो जो हमें डिनोमिनेटर में निकालना था वो निकल चुका है, और आयोटा स्क्वायर का वैल्यू कितना होता है माइनस वन, मतलब प्लस वन, ठीक है। तो यहाँ पे बस लिख देना है और क्या, कितना T zero minus T two plus T, T zero minus T two plus T four, और, अ, इवन चल रहा है T four and up to so on and then plus कितना टी हंड्रेड, और यहाँ पे क्या कर लेते हैं स्क्वायर प्लस यहाँ पे टी वन माइनस कितना T three and up to so on, last में कितना था नाइन्टी नाइन और इसका स्क्वायर, तो इसका वैल्यू कितना आ गया ए आ गया। अब इसको simplify again a plus b into a minus b, यानी कि x square and then plus कितना हो जाएगा ए स्क्वायर, क्योंकि माइनस आयोटा स्क्वायर आएगा और आयोटा स्क्वायर माइनस वन होता है तो प्लस हो जाएगा, और ये पावर कितना हो गया hundred which is equal to मेरे पास ये वैल्यू आ गया, ठीक है। सो अब इंटीग्रेट कर लेते हैं। सो इंटीग्रेशन क्या गिवन था, integration x d x upon this, चलिए बात बन गया x d x upon x square plus a square hundred. मैंने बोला था ना इंटीग्रेशन काफ़ी इजी आएगा, इसको इंटीग्रेट करना टफ है नहीं ना, substitution method t is equal to x square plus a square, तो d t is equal to two x d x, x d x is equal to क्या हो जाएगा, तो one by two integration d t upon में कितना टी हंड्रेड, इसको इंटीग्रेट कर लेते हैं तो one by two T two power कितना माइनस हंड्रेड और यहाँ पे d t which is equal to one upon two T two power कितना हो जाएगा minus hundred plus one minus ninety nine divided by minus ninety nine and then plus constant of integration, और यहाँ पे थोड़ा सा सिंप्लीफाई अगर कर लूँ तो वन अपॉन में कितना हो जाएगा माइनस वन नाइन्टी एट और इंटू वन अपॉन में कितना हो जाएगा ये T to power ninety nine, और टी हमने क्या लिया था तो A x square plus A square, ठीक है ना, ए स्क्वायर एंड पावर कितना है ninety nine and then plus C, तो ये हमारा आंसर आ गया, ठीक है। तो बीच में देखो क्वेश्चन लग रहा था बाइनोमियल का, बीच में यूज हो गया थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स नंबर भी, जो वैल्यू रिप्लेस करने वाला पार्ट था ना ये काफ़ी ज़बरदस्त था। यही हमें आइडिया तो लगाना पड़ता है ना कि हमें ये रिप्लेस करना है और हमें क्या रिप्लेस करना है, ये रिप्लेस करना है, ठीक है। कहीं कहीं ऐसे प्रॉब्लम्स में आपको आ, आ, जो क्यूब रूट ऑफ यूनिटी होता है ना, omega, omega square, omega one, तो वो भी रिप्लेस करना होता है। तो ये बहुत ही स्टैंडर्ड प्रॉब्लम होता है, ठीक है। आई होप आपको ये जो सॉल्यूशन है पसंद आया। कहीं पे भी कोई भी स्टेप में अगर डाउट हो तो मुझे कमेंट कीजिए, मैं नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा। अगर मैं इसको और अच्छे से एक्सप्लेन करता ना तो ये वीडियो काफ़ी लंबा जाता, इसलिए मैंने थोड़ा सा बीच में बस जो समझने वाला था ना स्टेप ईजी था उसको मैंने डायरेक्ट समझा दिया है। Thank you. Channel को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you.